हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जारा हूँ कि कैसे आप अपने Motorola Edge 20 Android वाइल फोन में आप जो है टच वाइबरेसन सेटिंग को डिसेबल कैसे कर सकते हैं यानि कि आफ कैसे कर सकते हैं और ये टच वाइबरेसन सेटिंग जो है डिसेबल करने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करती है आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जांकारी देने वाला हूँ तो चलिए आप जो वीडियो को इस्टार्ट करते हैं सबसे पहले तो आपको अपने mobile phone में setting page open करना है setting page open करेंगे तो आपको नीचे आना है और यहाँ पर आपको sound का option देखने हो मिलेगा sound पर select करना है अब यह sound के इस page में आपको नीचे की side में आना है यहाँ पर आपको जो है touch vibration का option मिल जाता है touch vibration option के ठीक सामने आपको यह button दे रखा है यह button को select करेंगे तो यह black color में off हो जागा button तो इससे क्या होता है कि आपकी touch vibration setting जो है वो disable हो जाती है अब आपको यह बता जाता हूं कि touch vibration setting जो है disable होने के बाद यह setting कैसे काम करती है तो जब भी आप अपने पूरे mobile phone में ठीक है किसी भी option को आप जो है यह setting को disable कर दिया है यानि कि off कर दिया है तो आप किसी भी option को touch करेंगे तो आपका phone जो है बिलकुल भी vibrate नहीं करेगा ठीक है तो यह setting disable करने के बाद कुछ इस तरीके से काम करेगी आपके Motorola Edge 20 Android mobile phone में ठीक है अब मैं आपको touch vibration setting को ढूंडने का एक shortcut तरीका बता देता हूँ आपके mobile phone में ठीक है आपको करने क्या है कि mobile का setting page open कर लेना है setting page में आपको सब से उपर यह search setting का option दिखा ही देता है search setting पर आपको select करना है अब यहाँ पर आपको search bar में type करना है touch vibration ठीक है जो setting का name है आपको पूरा पूरा यहाँ पर type कर देना है इस तरीके से ठीक है तो आपको नीचे की side में यह touch vibration का option show हो जाता है जब यह नीचे की side option show हो जाएगा तो इसे आपको select कर लेना है इससे होगा क्या कि आपका mobile phone जो है आपको direct इस setting में लेकर आ जाएगा और इस setting को जो है highlight करके दिखाएगा तो यह touch vibration setting को ढूंडने का एक shortcut तरीका है मैंने आपको बता दिया इस shortcut तरीका आपके Motorola Edge 20 Android iPhone में